आत्मरक्षा को लेकर गिरिदी में पिछले कई दिनों से बेटियां अश्ट सस्त्र कला में पारंगत हो रही है बता दें कि गिरिदी की बेटियों को शौरिपराकरम और भगवान राम के चनमोटसफ के महापर रामनमी के मौके पर खास ट्रेनिंग दी जा रही है इसी क्रम में बुधवार की अहले सुभा करीब दर्जन भर से अधिक बेटियों ने लाठी के साथ साथ अश्ट सस्त्र का भवे प्रदर्शन किया बेटियों ने शहर के टावा चौक पर समाथ सेवी पूनम बर्नवाल के नेतृत में लाठीयों के एक से एक बढ़कर खेल दिखाए वहीं मौके पर उन्होंने खूब लाठी धुनी और एक दूसरे के साथ जमकर लाठियां भी भांजी और हमारे सरकार को हमारे कानून वेवस्ता को हमारे समाज के लोगों को ऐसी कोई अलग से वेवस्ता नहीं बनाना पड़े जिसके चलते बेटिया हमारी कमजोड पड़ जाती है हम समाज के तमाम लोगों से यह निवेदन करना चाहते हैं कि आप इस कारिक्रम में यह तत्ताल रामनमी के लिए सिफ नहीं बनाया गया है यह प्रतिरी मतलब मेहना में चार क्लास होंगे और इसकी सारी देवस्ताएं निशूल के इसमें किसी प्रकार का कोई स्थूल कभी तक नहीं लिया गया है और यह पुद हम अपने तरब से हमारी इच्छा थी कि यह कारिक्रम हो क्योंकि हम चाहते हैं कि हमारा देश जो है किस्मी सधी नारी सधी है तो निशूल को अपने समाज को अपने परिवार को एवं राश्ट को ससक्त बनाने में हमारी बेटिया बेटों से कदम से कदम मिला कि चल सके इसी लक्ष को लेके हम यह कारी करें न्यूस्विंग के लिए गिरिटी से मरोज कुमार पिंटु की रिपोर्ट